Hello friends, Soni boutique में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज छत्तीस इंच चेस्ट साइज़ का double Katori blouse की कटिंग और स्टिचिंग देखेंगे। आप यहाँ पे इसका फाइनल लुक देख सकती हैं। बनने के बाद ये बहुत ही परफेक्ट फिटिंग के साथ आने वाला है। आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से इसकी कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप इसे आसानी से बना सकती हैं। फिटिंग की आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं। अगर आप इस तरीके से कटिंग और स्टिचिंग करेंगी आपकी फिटिंग हंड्रेड परसेंट आएगी। यहाँ से देखिए मेजरमेंट आप स्क्रीन पे देख सकती हैं। इसी मेजरमेंट से आज हम आपको इसकी कटिंग बताएंगे। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकती हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना बैक पार्ट कट करेंगे। तो बैक पार्ट की कटिंग यहाँ करने के लिए नीचे से पेपर को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे अपनी लंबाई लेनी है। तो लंबाई यहाँ पे साढ़े तेरह इंच तैयार करना है तो साढ़े चौदह इंच लेंगे। छत्तीस इंच में जो लंबाई यहाँ पे आएगी वो साढ़े तेरह इंच से साढ़े चौदह इंच तक आप यहाँ पे लंबाई ले सकती हैं। जो भी आप लंबाई ले रही हैं उसमें आपको एक इंच बढ़ा के लेना है। अब यहाँ से अपना शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर हम यहाँ पे देखिए गला हमारा पीछे दस इंच ओपन होगा और गले का जो फैलाव है वो साढ़े तीन इंच है। तो यहाँ पे हम अपना शोल्डर यहाँ पे सवा पाँच इंच का रखेंगे। यहाँ से सवा पाँच इंच लेंगे, नीचे की साइड भी सवा पाँच इंच पे अपना शोल्डर का निशान लगाएंगे। आर्म होल लेंगे हम पाँच इंच पे और इस तरीके से निशान को सीधा कर लेंगे और इस निशान को आगे की साइड बढ़ा लेंगे। अब यहाँ से आर्म होल की गुलाई लेंगे। तो आर्म होल की गुलाई एक इंच की दूरी से देंगे और ऊपर से हल्का सा गोल शेप लेते हुए इस तरीके से गुलाई ले लेंगे। गुलाई अच्छे से ले लें। अब यहाँ से अपने चेस्ट का चौथा भाग लगाएंगे। चेस्ट छत्तीस इंच है तो छत्तीस का चौथा भाग होगा नौ इंच। कमर तीस इंच है तो तीस का चौथा भाग होगा साढ़े सात इंच। एक इंच रखेंगे अपने डॉट के लिए और डेढ़ इंच रखेंगे अपने सिलाई मार्जिन के लिए। आप सिलाई मार्जिन दो इंच भी कर सकती हैं। ऊपर की साइड से भी डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन ले लेंगे और इस तरीके से निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे अपना शोल्डर का की चौड़ाई लेंगे। तो शोल्डर रखेंगे हम तीन इंच का और गले की गहराई लेंगे तो गले की गहराई दस इंच है तो साढ़े दस इंच लेंगे, आधा इंच बढ़ा के लेंगे और इसमें जो फैलाव देंगे वो रखेंगे साढ़े तीन इंच का। और इस निशान को इस तरीके से सीधा कर लेना है और ऊपर से भी इस निशान को इस निशान से इस तरीके से मिला लेना है। अब इसमें अपने गले का शेप ले लेंगे। तो आप अगर गोल गला बनाना चाहती हैं तो गोल गले का शेप ले लें या फिर कोई आप डिज़ाइन करना चाहती हैं तो आप इसमें डिज़ाइन भी कर सकती हैं। गोलाई अच्छे से ले लें, थोड़ा सा बाहर की साइड निकालते हुए। तो ये हमारे गले का शेप हो गया है। यहाँ पे देखिए गला हमारा चौड़ा है और गला डीप है साइज़ के हिसाब से, तो हम अपर चेस्ट की इसमें फिटिंग लेंगे। ये कटोरी ब्लाउज़ है तो यहाँ पे हमें अपर चेस्ट की फिटिंग देनी है। तो यहाँ पे हम आधा इंच अंदर की साइड फिटिंग देंगे अपर चेस्ट का, क्योंकि जब हमारा गला फैलेगा तो यहाँ पे झोल ना आए, जो आर्महोल के नीचे फुलान आता है वो समस्या यहाँ पे ना आए। नीचे से हम सेम ही निशान रखेंगे, नीचे से हमें डाउन नहीं करना है, सिर्फ ऊपर से लेना है और इस तरीके से इसको तिरछा ले लेना है। इस पर हमारी सिलाई आएगी।
और यहाँ से अपना सिलाई मार्जिन भी हम आधा इंच अंदर की साइड ले लेंगे। ये हमारा निशान लग गया है। इस वाली लाइन पे हमारी सिलाई आएगी। इससे हमारा गले का जो फैलाव होगा तो ये हमारे बैक साइड में जो है ये अच्छी फिटिंग के साथ ये तैयार हो जाएगा। अब हम अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे दस इंच पे, साढ़े नौ इंच पे तैयार होगा, आधा इंच बढ़ा के लेंगे। यहाँ से जो दूरी रखेंगे वो रखेंगे चार इंच का। इस दूरी को आप गले के हिसाब से आगे पीछे कर सकती हैं। गला जैसे ओपन होगा उस हिसाब से आप डॉट को थोड़ा सा आगे पीछे ले सकती हैं। अब यहाँ से आधा आधा इंच का हम डॉट ले लेंगे। जो हमने एक इंच बढ़ा के लिया था डॉट के लिए वो यहाँ पे हम कवर कर लेंगे। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब यहाँ पे देखिए गले की साइड हमें आर्म होल को यहाँ पे शोल्डर को डाउन करना है। गला डीप है तो फ्रेंड जब भी आपका गला डीप हो आप कोशिश करें इस पर डोरी पाइपिंग बनाएं, इससे आपके गले की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आती है। अब इस तरीके से देखिए हमने शोल्डर को गले की साइड आर्म होल को डाउन किया है। तो आर्म होल की साइड से थोड़ा सा ऊपर लेना है और गले की साइड डाउन कर देना है। अब यहाँ से सिलाई मार्जिन छोड़ेंगे और अपने आर्म होल का नाप ले लेंगे। तो यहाँ से देखिए आर्म होल हमें आठ इंच का तैयार करना है, तो ये हमारा साढ़े सात इंच आ रहा है। जब हम इस पे बाजू अटैच करेंगे तो ये हमारा आठ इंच का आर्म होल तैयार आ जाएगा। तो ये हमारा परफेक्ट कटिंग निशान लग चुका है। आप चाहें तो इसकी कटिंग करके फर्मा बना सकती हैं या फिर आप इसे डायरेक्ट कपड़े पे भी कटिंग कर सकती हैं। अब यहाँ से हम अपने फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से देखिए सबसे पहले एक सीधा निशान लेके फ्रंट पार्ट की लंबाई लेंगे। तो फ्रंट पार्ट की लंबाई रखेंगे हम तेरह इंच पे। बेल्ट हम अलग से कट करेंगे तो तेरह इंच पे निशान लगाएंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब हम सेम निशान लगाएंगे अपने शोल्डर का और आर्म होल का जो हमने बैक पार्ट में लगाया है, तो सेम हमें वही निशान यहाँ पे भी ले लेना है। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब यहाँ पे आर्म होल को अंदर की साइड आधा इंच डाउन करेंगे। अंदर की साइड आधा इंच लेना है और इस तरीके से तिरछा मिला लेना है। अब यहाँ पे पीछे वाली लाइन से हमें एक इंच की दूरी से अपनी गुलाई लेनी है। तो ये हमारी गुलाई हो गई है। अब यहाँ से देखिए हमें दो निशान और लगाने हैं। पहला निशान लगाना है बारह इंच पे और दूसरा निशान लगाना है हमें दस इंच पे। इस तरीके से हमें दो निशान लगाने हैं। इन दोनों निशानों को भी हम यहाँ पे सीधा कर लेंगे। इस निशान को भी हम यहाँ से सीधा कर लेंगे। यहाँ से देखिए यहाँ से अब हमारे तीन निशान हो गए हैं। पहला निशान हो गया है दस इंच पे, दूसरा निशान बारह इंच पे और तीसरा निशान तेरह इंच पे। इस तरीके से हमने तीन निशान लगाए हुए हैं। अब यहाँ से अपने चेस्ट का नाप लेंगे तो चेस्ट का नाप लेंगे, इसमें हम लेंगे साढ़े नौ इंच। हमने बैक पार्ट में आधा इंच जो कम किया है अपर चेस्ट के लिए, तो यहाँ पे हम आधा इंच बढ़ा के लेंगे और यहाँ पे अपना कमर का सेम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए पहले अपने हुक और आई के लिए मार्जिन छोड़ लेंगे। यहाँ से हमें मार्जिन ले लेना है।
अब यहाँ से हम अपना साढ़े नौ इंच पे अपने फ्रंट पार्ट का चेस्ट का नाप लेंगे। तो जो हमने आधा इंच पीछे की साइड कम किया है वो हम इस साइड में बढ़ा लेंगे। यहाँ से हम साढ़े सात इंच कमर का लेंगे, एक इंच डॉट के लिए लेंगे और डेढ़ इंच लेंगे अपने सिलाई मार्जिन। सेम निशान नीचे की साइड हमें वही लेने हैं जो हमने बैक पार्ट में लिया है। बहुत लोग क्या करते हैं फ्रेंड, कमर का निशान लगाते हैं और ऊपर से चेस्ट का निशान लगाते हैं इस तरीके से साढ़े सात इंच पे, और ऊपर से अपना चेस्ट का नाप ले लेते हैं और इन दोनों निशानों को इस तरीके से तिरछा मिला देते हैं। इससे क्या होता है, जब हमारी कटोरी यहाँ पे शेप आता है तो यहाँ पे टाइट आता है, कटोरी खींच के आता है, फिटिंग अच्छी नहीं आती है। और यहाँ पे जो कोना निकल के आता है ना, यहाँ पे फुलान आने लगता है कपड़ा नीचे के आर्महोल के साइड नीचे यहाँ पे फुलान आता है तो यहाँ पे झोल आता है। इसके लिए हमें इस तरीके से कटिंग साइड की नहीं करनी है। जब भी हम साइड की कटिंग करेंगे इसको सीधा ही लेंगे। यहाँ से देखिए ऊपर की साइड भी हमें डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन लेना है और इस दोनों निशानों को मिला लेना है। अब यहाँ से देखिए इस निशान को यहाँ पे मिला लेंगे। अब यहाँ पे भी हम आधा इंच का अपना अपर चेस्ट टाइट करेंगे, या अपर चेस्ट की फिटिंग यहाँ पे भी हम देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें डॉट नहीं लगाना है, ये कटोरी ब्लाउज़ है। जब भी हम कटोरी ब्लाउज़ बनाते हैं तो अपर चेस्ट की फिटिंग हमें देना चाहिए। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से अपने कटोरी का साइज लेंगे तो कटोरी का साइज छत्तीस इंच में छः इंच पे आएगा। यहाँ से हम छः इंच लेंगे। सेम निशान ऊपर वाले निशान पे भी हम छः इंच पे लगाएंगे। आर्म होल की साइड से हम रखेंगे दो इंच। अब यहाँ पे देखिए गले का निशान पहले लगाएंगे। यहाँ पे गले का निशान हमने नहीं लगाया है। तीन इंच का शोल्डर रखेंगे, जितना हमने बैक पार्ट में लिया है सेम उतना ही। और गला हमारा यहाँ पे छः इंच ओपन होगा तो साढ़े छः इंच लेंगे। गला आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। अगर आप साढ़े पाँच इंच पे तैयार करना चाहती हैं तो आप छः इंच पे निशान लगा लें। अब यहाँ से जो दूरी रखेंगे वो सवा दो इंच का रखेंगे। सवा दो इंच का हम फैलाव देंगे। आगे के गला छः इंच हमारा नॉर्मल है, इससे आपके गले की फिटिंग परफेक्ट आती है। ना ही तो गला छोटा होता है और ना ही गला ज़्यादा बड़ा होता है। तो छः इंच साढ़े छः इंच तक आप इस तरीके से रख सकती हैं। अब यहाँ पे हमने निशान लगा लिया है। देखिए यहाँ से हमने आर्महोल की साइड से लिया था दो इंच। अब हम गले की साइड से देखेंगे तो गले की साइड से रखेंगे साढ़े पाँच इंच। यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच लेंगे और इन सभी निशानों को आपस में मिलाना है। और यहाँ से हमने छः इंच लिया है, यहाँ से भी हमने छः इंच लिया है। अब इन सभी निशानों को डॉट डॉट करते हुए एक बराबर से गोल शेप देते हुए यहाँ पे मिला लेंगे।
अब यहाँ से हम अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। तो डॉट पॉइंट की जो दूरी रखेंगे, आगे की साइड से जो दूरी लेंगे वो रखेंगे हम यहाँ पे जो हमने हुक और आई का मार्जिन छोड़ा है वहाँ से तीन इंच और आगे की साइड से साढ़े तीन इंच। यहाँ से देखिए, यहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है, अपने डॉट का पॉइंट लेना है और इस निशान को सीधा कर लेंगे। ऊपर की साइड से हमने यहाँ पे देखिए, यहाँ से हमने ऊपर की साइड से दस इंच पे निशान लगाया था, ये हमारा डॉट का पॉइंट है। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब हम अपना शोल्डर डाउन कर लेंगे जैसे हमने बैक पार्ट में किया है। तो इस साइड शोल्डर को आर्मोल की साइड से ऊपर लेना है और गले की साइड हल्का सा डाउन कर लेना है। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो पहले हम साइड की कटिंग करेंगे। अब यहाँ पे हम साइड की कटिंग करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हमने बारह इंच पे निशान लगाया है वहाँ से हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये हमारा परफेक्ट यहाँ पे साइड की कटिंग हो गई है। और ये एक इंच जो एक्स्ट्रा है ये हमारी कटोरी में आएगा। इसकी भी कटिंग हम बाद में करेंगे जब अपनी स्टिचिंग करेंगे। तो अब इस कटोरी को हम दूसरे पेपर पे सेम निशान लगा लेंगे। इस वाली कटोरी पे हमें सिलाई मार्जिन लेना है अपने डॉट के लिए। तो इस तरीके से हम पहले निशान ले लेंगे, सभी निशानों को यहाँ पे ले लेंगे और अपना डॉट पॉइंट भी ले लेंगे। अब इस निशान को यहाँ से सीधा कर लेंगे। अब ये हमारा निशान लग गया है। अब यहाँ पे अपना सिलाई मार्जिन लेंगे। इस साइड में देखिए, ऊपर की साइड से हमें आधा इंच का यहाँ पे सिलाई मार्जिन लेना है ऊपर की साइड से, और नीचे की साइड से हम अपने डॉट के लिए मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पे हम अपना डॉट लगाएंगे पौने एक इंच। यहाँ से हमें एक इंच में पौना इंच कम करते हुए अपने ना निशान लेना है और आधा इंच अपना सिलाई मार्जिन लेना है। इस तरीके से हम निशान लेंगे पौने एक इंच डॉट के लिए और आधा इंच सिलाई मार्जिन। इस साइड से हम पौने एक इंच लेंगे यानी पॉइंट सेवन फाइव इंच। इस साइड से हमें सिलाई मार्जिन नहीं लेना है, इसमें हमने हुकाई के लिए पहले ही मार्जिन ले लिया है, तो इस साइड में हमें मार्जिन नहीं लेना है, सिर्फ हम अपने डॉट के लिए ही लेंगे पौने एक इंच और इस तरीके से तिरछा मिला लेंगे। अब यहाँ पे इस निशान को इस निशान से मिलाएंगे तो यहाँ से ऊपर की साइड से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हम यहाँ पे डॉट डॉट लेंगे। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम हल्का सा इसका फैलाव देंगे। इस तरीके से हल्का सा हम यहाँ पे फैलाव देके इस डॉट से मिला लेंगे। हमें ऊपर से पूरा फैलाव नहीं देना है, इस तरीके से हमें लेना है और यहाँ से हमें बराबर से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इस निशान को कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके का हमारा कुछ शेप आएगा। अब हम यहाँ पे डॉट का मार्जिन लेंगे तो बीच वाले डॉट पे हम पहले मार्जिन लेंगे तो इस निशान को मिला लेंगे।
अब यहाँ पे देखिए पहले हम बीच वाला डॉट लगा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बीच सेंटर से हम एक इंच इस तरीके से रखेंगे और दोनों साइड में आधा आधा इंच हम अपना डॉट लेंगे। जो हमारा बीच वाला निशान है उसके बराबर से दोनों साइड में हमें आधा आधा इंच का इस तरीके से निशान लेना है। और ये जो हमारा पॉइंट है इस पॉइंट से हम इस को तिरछा इस तरीके से मिला लेंगे। तो ये हमारा दोनों साइड का डॉट लग चुका है। अब हम अपना नीचे का डॉट देखेंगे, जो हमने नीचे की साइड डॉट लगाना है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से हमने पौने एक इंच लिया है यानी पॉइंट सेवन फाइव इंच। तो इस साइड में लेंगे, बीच सेंटर से यहाँ पे लेंगे और आधा इंच और हम इसमें बढ़ा के लेंगे। सेम निशान आगे इस साइड भी लेंगे, पौने एक इंच और आधा इंच बढ़ा के लेंगे। अब यहाँ पे हमारा नीचे का जो डॉट आएगा वो आएगा अढ़ाई इंच का। तो यहाँ पे हमारा अढ़ाई इंच का डॉट आ जा रहा है। तो यहाँ पे हमने जो आधा इंच बढ़ा के लिया है वो हमने इसमें जो हमने एक इंच बढ़ाया था साइड में जो डॉट के लिए बढ़ाया था आधा एक इंच, इसको हमने दोनों साइड में आधा आधा इंच ले लिया है। और जो इस इस वाली कटोरी में जो हमने पौने एक एक इंच बढ़ा के लिया है वो हमने ले लिया है। इस तरीके से टोटल हम नीचे का डॉट अढ़ाई इंच का दे देंगे और इस तरीके से निशान को तिरछा मिला लेंगे। तो ये हमारा नीचे का डॉट लग गया है। तो ये हमारे सभी डॉट हो गए हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इसकी कटिंग देख रही हैं तो आपको स्टिचिंग भी ज़रूर देखना है। अगर आप इसकी स्टिचिंग नहीं देखेंगी, इसकी सिलाई नहीं देखेंगी तो आप इसे परफेक्ट तरीके से तैयार नहीं कर पाएंगी। तो आप इसकी सिलाई भी ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए, ये हमारी कटोरी कट हो चुकी है। अभी हमें इसमें कट और करना है, लेकिन वो हम अपनी स्टिचिंग में करेंगे। अब यहाँ पे देखिए अपने क्रॉस बेल्ट के लिए यहाँ पे ऊपर की साइड चढ़ा के लेंगे। तो यहाँ पे हम पौने एक इंच ले रहे हैं। आप इसे एक इंच तक कर सकती हैं, इससे ज़्यादा ऊपर की साइड ना चढ़ाएँ। तो ये हमारा यहाँ पे कट हो चुका है। अब हम अपना बेल्ट कट करेंगे। अब हम नीचे का अपना बेल्ट कट करेंगे और बाजू की कटिंग करेंगे। तो पहले हम अपना बेल्ट कट करेंगे। तो यहाँ से पेपर को हम निकाल लेते हैं, इसमें हम अपना बेल्ट निकाल लेंगे। अब आगे की साइड से पेपर को हम सीधा कर लेंगे। इस साइड में भी एक सीधा निशान लगा लेंगे। अब यहाँ से देखिए आधा इंच रखेंगे अपने हुकाई के लिए, पट जो हमारी मार्जिन होगी। अब यहाँ से अपने कमर का नाप लेंगे साढ़े सात इंच और डेढ़ इंच अपना सिलाई मार्जिन। तो ये हमारा बराबर से ही आ गया है निशान।
अब इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। जैसे हमने ऊपर वाले पार्ट में हुकाई के लिए मार्जिन लिया है, सेम वैसे ही हमें बेल्ट में भी लेना है। और ये हमारा सिलाई मार्जिन। नीचे की साइड से भी हम एक सीधा निशान लेके पेपर को सीधा कर लेंगे और यहाँ से भी हम आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। इस पर हमारी तुरपाई पट्टी अटैच होगी नीचे की साइड। अब यहाँ से हम अपने बेल्ट का नाप लेंगे। तो बेल्ट का नाप कैसे लेना है, यहाँ पे देखिए ये वाला जो पार्ट है इसको हमने कट किया था बारह इंच पे। यहाँ से यहाँ से जो हमने बारह इंच पे निशान लगाया था वहाँ पे हमने इसको कट कर लिया है बारह इंच पे। तो ये हमारा जब तैयार होगा तो ये होगा हमारा ग्यारह इंच पे। आधा इंच नीचे का सिलाई मार्जिन जाएगा और आधा इंच ऊपर का सिलाई मार्जिन जाएगा। तो ये टोटल ग्यारह इंच पे तैयार हो जाएगा इस तरीके से। अब हमारे ब्लाउज़ की लंबाई साढ़े तेरह इंच है, तो किस तरीके से हम बेल्ट कट करेंगे, यहाँ पे देखिए ये हमारी आगे की साइड है। तो यहाँ पे जो हमने तुरपाई पट्टी के लिए जो मार्जिन लिया है, मार्जिन के पास से वाले निशान से हम इस तरीके से ग्यारह इंच रखेंगे और अपने ब्लाउज़ की लंबाई लेंगे। तो ब्लाउज़ की लंबाई साढ़े तेरह इंच है तो साढ़े तेरह इंच निशान लगाएंगे। नीचे से हमने सिलाई मार्जिन छोड़ लिया है तो हम यहाँ पे फाइनल निशान लगाएंगे साढ़े तेरह इंच पे। आधा इंच हम ऊपर का भी सिलाई मार्जिन लेंगे और यहाँ से हमने पौने एक इंच लिया है क्रॉस बेल्ट के लिए, जो हमने क्रॉस बेल्ट में कटिंग किया है यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे लेंगे पौने एक इंच ऊपर की साइड, इसमें भी चढ़ा के लेंगे। इस तरीके से हमें निशान लगाना है, आधा इंच सिलाई मार्जिन का और पौने एक इंच यहाँ पे अपने क्रॉस का। अगर आप एक इंच ऊपर की साइड चढ़ा के ले, ले रही हैं तो एक इंच ले लें। अब इस साइड में देखिए, साइड में कैसे मार्जिन लेंगे, ग्यारह इंच पे रखेंगे और ब्लाउज़ की लंबाई साढ़े तेरह इंच है तो आधा इंच सिलाई मार्जिन लेंगे। इस साइड में हमें ऊपर की साइड आधा इंच सिलाई मार्जिन लेना है और इस निशान को इस निशान से मिला लेना है। यहाँ पे भी हमारा ऊपर का सिलाई मार्जिन इसमें ऐड हो गया है। अब हमें यहाँ पे कहीं पे भी कोई मार्जिन नहीं लेना है, इसको हम बराबर से ही अपने फैब्रिक पे कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा बेल्ट कट हो गया है। अब हम अपनी बाजू की कटिंग करेंगे। इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे। अब आगे की साइड से एक सीधा निशान ले लेंगे और अपनी बाजू की लंबाई देखेंगे। तो यहाँ से बाजू की लंबाई यहाँ पे देखिए चार इंच है तो पाँच इंच लेंगे, एक इंच बढ़ा के लेंगे। जो भी आपकी बाजू की लंबाई है आप वो यहाँ पे ले सकती हैं। जो भी आप लंबाई ले रही हैं उसमें एक इंच बढ़ा के लें। अगर आप कॉटन फैब्रिक से बना रही हैं, ब्लाउज़ की कटिंग कॉटन फैब्रिक पे कर रही हैं, तो आगे से आप सवा इंच का यहाँ पे तुरपाई के लिए पट्टी यहाँ पे जो अटैच करते हैं उसको आप छोड़ते हुए यहाँ पे निशान ले लें। तो अब यहाँ पे नीचे की साइड भी हम पाँच इंच पे निशान लगाएंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। बाजू की लंबाई आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। अब नीचे से आर्म होल डाउन करेंगे तीन इंच का।
तो तीन इंच हम यहाँ पे आर्म होल को डाउन कर लेंगे और यहाँ से जो हमारे आर्म होल की गोलाई है वो है आठ इंच, तो आठ इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से तीन इंच पे इस तरीके से बराबर से कर लेंगे और इस निशान को इस निशान से तिरछा मिला लेंगे। अब आगे की गोलाई रखेंगे तो आगे की गोलाई साढ़े छः इंच है तो पौना इंच इसमें लूजिंग लेंगे। फ्रेंड यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो कट गया है, आप यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगा लें और पौना इंच इसमें लूजिंग ले लें। जो भी आपकी गोलाई है आप यहाँ पे रख सकती हैं। अब आधा इंच अंदर की साइड और आधा इंच बाहर से साइड लेंगे और ऊपर से यहाँ से हम पौने यहाँ से दो इंच लेंगे ऊपर की साइड से और इस तरीके से हम अपनी गोलाई ले लेंगे। तो आधा इंच हमने अंदर की साइड लिया है और ऊपर से जो हमने दो इंच पे निशान लगाया है यहाँ से हम अंदर की गोलाई घुमाएंगे। इस तरीके से हमें अंदर की गोलाई लेनी है। अंदर की गोलाई ऊपर से डायरेक्ट नहीं लेना है, थोड़ा सा हमें नीचे की साइड से लेते हुए इसकी गोलाई देनी है। जब इस तरीके से आप बाजू की कटिंग करेंगी आपकी बाजू की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। अब इसको हम यहाँ पे ओपन करके इसकी गहराई को भी इस तरीके से कट कर लेंगे। तो ये हमारे बाजू की कटिंग हो गई है, आप यहाँ पे देख सकती हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से आ गई है। तो ये हमारे सभी कटिंग हो गए हैं। अब हम इसको अस्तर पे और मेन फैब्रिक पे कटिंग करेंगे। तो ये हमने कटिंग कर लिया है, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है तो यहाँ पे हम आपको अस्तर क्या और मेन फैब्रिक की कटिंग नहीं दिखाया है। इसमें हमने सिर्फ नीचे की साइड से आधा इंच का सिलाई मार्जिन लिया है और सभी साइडों से सेम कटिंग किया है। यहाँ पे अपना डॉट पॉइंट लगा लेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा बेल्ट है, इसको हमने बराबर से कट किया है, कहीं पे भी सिलाई मार्जिन नहीं लिया है। अब ये नीचे ये वाला पार्ट जो नीचे वाला पार्ट है इस पे हमने दोनों साइड से आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन लिया है और यहाँ पे भी हम अपना डॉट पॉइंट का निशान ले लेंगे। इस तरीके से हमें इसमें दोनों साइड से सिलाई मार्जिन लेना है और अपने मेन फैब्रिक के साथ रफली कट कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए इसमें हमने इस साइड में सिर्फ आधा इंच का सिलाई मार्जिन लिया है, सभी साइडों से सेम कटिंग किया है। तो ये हमारी सभी कटिंग हो गई है। चलिए हम आपको इसकी स्टिचिंग दिखा देते हैं। फ्रेंड अगर कटिंग देखा है तो स्टिचिंग भी आप ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम इस पेपर को अलग कर लेंगे। ये हमारा फर्मा तैयार हो गया है। जब भी आपको यहाँ पे कटिंग करना है इस फर्मे को रख के आप यहाँ पे कटिंग कर सकती हैं। ये हमारा छत्तीस इंच का फर्मा है, तो ये हम अपना फर्मा बना के रख लेते हैं। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम अस्तर को मेन फैब्रिक के साथ अटैच करके जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर लेंगे। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप और भी साइज़ों की कटोरी ब्लाउज़ देखना चाहती हैं तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकती हैं। हमारे चैनल पर आपको सिंगल कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग की भी वीडियो पहले से अपलोड है, तो आप वहाँ पे सिंगल कटोरी देखना चाहती हैं तो देख सकती हैं।
अगर आपका कोई पर्सनल कटिंग है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप अगला वीडियो किस साइज़ का देखना चाहती हैं तो हम उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ से देखिए सभी जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारा उसको हम कट कर लेंगे। फ्रेंड, जब इस तरीके से आप कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग करेंगी, आपके ब्लाउज़ की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। हंड्रेड परसेंट इसकी गारंटी देते हैं कि फिटिंग आपकी हंड्रेड परसेंट आने वाली है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पे देखिए सभी निशान पे हम यहाँ पे डॉट का जो निशान है वो हम यहाँ पे ले लेंगे। पहले हम इस बीच वाले पार्ट को अटैच करेंगे। यहाँ पे पहले हमें डॉट नहीं लगाना है। यहाँ से देखिए इस तरीके से नॉर्मली इसको रखना है और स्टिच करना है, बिल्कुल भी कपड़े को खींचना नहीं है। इस पर हम डबल सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा बीच का पार्ट ज्वाइंट हो गया है। अब हम अपना डॉट लगाएंगे। तो डॉट लगाने का तरीका क्या है, पहले हम इस पर डॉट लगा के आपको बताते हैं। तो जितना हमने डॉट का मार्जिन लिया है उतना हमें सिलाई में लगाना है। फ्रेंड, यहाँ पे देखिए जब हम इसको आपको यहाँ पे निशान लगाते हैं तो इस तरीके से तिरछा लगाते हैं। जब हम सिलाई लगाते हैं तो इस तरीके से हमें सिलाई नहीं लगाना है, हल्का सा इसको अंदर की साइड गुलाई लेते हुए हमें सिलाई लगाना है। तो इस तरीके से हमें डॉट की सिलाई देनी है। इससे आपकी डॉट की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। आप, आप इसके पफ की फिटिंग देख सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए यहाँ से हम आधा इंच का गैप देते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देंगे और यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेंगे। डॉट ज़्यादा चौड़ा हो जाएगा। अब यहाँ पे बीच सेंटर में छोटे छोटे इस तरीके से कोने से पकड़ते हुए हम यहाँ पे जैसे तिरछा एक कट कर लेंगे, छोटे छोटे कट लगा लेंगे। इससे हमारी कटोरी में खिंचाव आ जाता है और इससे हमारा कटोरी जो है वो चपटा नहीं होता है। आप यहाँ पे इसके पफ की फिटिंग देख सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए हमें साइड को ज्वाइंट करना है। तो यहाँ पे हमारा एक इंच एक्स्ट्रा है जो हमने एक एक इंच बढ़ा के लिया था, तेरह इंच पे जो हमने निशान लगाया था, यहाँ पे देखिए एक इंच आ रहा है। इस एक इंच को अब हम कट करेंगे। तो उसकी कटिंग कैसे करेंगे, आप चाहें तो यहाँ पे नाप भी ले सकती हैं। इस तरीके से एक इंच पे निशान लगाएंगे। जो भी आपका एक्स्ट्रा आ रहा है उसको हमें इस तरीके से लेना है और इसको हल्का सा गोल शेप लेते हुए डॉट तक लेके जाना है। इसको सीधा कट नहीं करना है, इसको हमको हल्का सा गोल शेप में लेते हुए इसकी कटिंग करना है। अब हम इसको स्टिच करेंगे तो ऊपर की साइड से बराबर से मिलाएंगे और यहाँ पे स्टिच करेंगे। कपड़े को खींचना नहीं है, यहाँ पे भी ध्यान रखें। आप हल्का सा इस तरीके से गोल घुमाते जाएं, थोड़ा सा मशीन को उठा के आप सेट कर सकती हैं। खींचते हुए कटोरी को सेट नहीं करना है, नहीं तो यहाँ पे सिलवटें आ जाएंगी। तो ये हमारी साइड की कटोरी यहाँ पे अटैच हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकती हैं एक बराबर से आ गया है। अब नीचे का हम अपना बेल्ट अटैच कर लेंगे।
ऊपर से भी हम नोक की सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ पे अपनी आई वाली पट्टी अटैच कर लेंगे। तो जिस साइड में आप हुक और आई की पट्टी अटैच करती हैं उस तरीके से आप यहाँ पे ले सकती हैं। नीचे से हम अपनी तुरपाई पट्टी अटैच कर लेंगे। यहाँ से हमें तुरपाई पट्टी अटैच कर लेना है। अब यहाँ पे हमें डोरी पाइपिंग अटैच करना है। तो यहाँ पे हम रेडीमेड डोरी अटैच कर रहे हैं। आप यहाँ पे डोरी पाइपिंग बना के भी यहाँ पे अटैच कर सकती हैं या फिर आप तुरपाई पट्टी लगा सकती हैं। अगर डोरी पाइपिंग बनाने का तरीका और तुरपाई पट्टी लगाने का तरीका दोनों ही हमने अपने चैनल पे बताया हुआ है। अगर आप देखना चाहती हैं तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकती हैं। हमने बहुत ही आसान तरीके से आपको डोरी पाइपिंग बनाने का तरीका बताया है। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप इसे आसानी से बना सकती हैं। तो ये हमारा डोरी पाइपिंग यहाँ पे तैयार हो गया है। अब यहाँ पे देखिए अपर चेस्ट की फिटिंग कैसे लेना है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे नौ इंच, जो हमने साढ़े नौ इंच लिया है तो यहाँ पे हम नौ इंच लेंगे। साढ़े नौ इंच है तो इसको भी हम आधा इंच अंदर की साइड अपर चेस्ट की फिटिंग दे देंगे और नीचे से अपने कमर का फिटिंग ले लेंगे। तो ये हमारा साढ़े सात इंच है तो साढ़े सात इंच ले लेंगे और इस पॉइंट से इस पॉइंट को हम सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। देखिए इस तरीके से जब भी हम यहाँ पे कटोरी ब्लाउज़ बनाते हैं तो यहाँ पे जो हमारे आर्म होल की साइड यहाँ पे डॉट लगता है, सिंपल ब्लाउज़ों में हम यहाँ पे डॉट लगाते हैं आर्म होल के साइड, तो इससे हमारी फिटिंग आ जाती है। कटोरी ब्लाउज़ में यहाँ पे हमारा डॉट नहीं आता है, तो इसके लिए हमें अपर चेस्ट की फिटिंग लेनी होती है। इससे हमारा ब्लाउज़ जो है बहुत ही परफेक्ट तरीके से बैठता है। इस तरीके से आप यहाँ पे इसका फाइनल लुक देख सकती हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ भी शेयर करिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी नए कटिंग और स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।